बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये है किचन फोर सीज़न आपका अपना चैनल और यहाँ पे बनाऊंगी आज मैं speghti, chicken speghti बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाऊंगी। ज़रा थोड़ा सा चाउमीन स्टाइल दे दूँगी और इसको मैंने बॉईल कर लिया था फुल पैकेट को। बॉईल करने का तरीका ये है कि फुल गर्म पानी हो और घड़ी पे आप टाइम देख रहे हो, आठ मिनट आप इसको बॉईल कर लें और फिर ठंडे पानी में निकाल लें और फिर ऑयल लगा के एक बाउल में रख लें। अब इसमें ये बताऊँगी चीज़ें कौन सी जाएंगी। एक फुल साइज़ का कप जाएगा बंद गोभी का, एक फुल साइज़ की लाल शिमला मिर्च और डेढ़ पाव chicken था। इसको मैंने नमक और काली मिर्च डाल के बॉईल कर लिया और इसके मोटे मोटे से रेशे बना लिए क्योंकि मुझे इस तरह अच्छा लगता है। और इसके थोड़ा सा चाउमीन स्टाइल देंगे हम। और speghti का फुल पैकेट था और ये हाफ़ पैकेट आपको नज़र आ रहा है, बाकी मैंने साइड पर रख लिया था ये सिर्फ दिखाने के लिए। Oil two tablespoon, ketchup two tablespoon, soya sauce two tablespoon, red chilli sauce two tablespoon, red chilli flakes one tablespoon, काली मिर्च half teaspoon, oregano half teaspoon, नमक ज़रा हाथ रोक के रोक रख डालिएगा हस्ब ज़रूरत क्योंकि इसमें सोया सॉस भी जाएगा। और speghti का फुल पैकेट था और मैं शो करती तो इसमें कैमरे में ना मुझे सेटिंग में प्रॉब्लम आ रही थी, तो ये speghti का हाफ़ पैकेट मैंने आपको दिखा दिया, डालना मैंने पूरा है। और इसमें नमक मिर्च इसलिए मैं ज़्यादा दिखा रही हूँ क्योंकि फुल पैकेट काफ़ी ज़्यादा हो जाता है और इसमें फिर हम vegitablez भी डालते हैं। और यहाँ पे जो सॉस है इसकी मैं तैयार कर रही हूँ, चाउमीन स्टाइल में मैंने बनाना है जो बहुत मज़े का बनेगा, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सेम क्वांटिटी डालिएगा और इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने व्हाट्सएप पे इस लिंक को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर बच्चों को लंच बना के दें ना ये स्कूल के लिए या कोई स्पेशल फेस्टिवल होते हैं स्कूल में बच्चे लंच बना के लेके जाते हैं, तो ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। अच्छा, इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया था और फिर अब हम इस बाकी चीज़ों को फ्राई करेंगे। ये सब्ज़ प्याज ऑप्शनल के तौर पे है, मगर इसके साथ टेस्ट बहुत अच्छा आता है चाइनीज़ पे। और इसमें आपने speghti में घी नहीं डालना और इस पर ऑयल ही डालना। जिस तरह समोसों में ऑयल कम जाता है ना, इस तरह speghti में भी ऑयल कम जाता है। तो इसमें मैंने chicken शेड किया हुआ था वो डाल दिया और फिर इसमें vegitablez डाल दी जो थी सारी और इनको हल्की आंच पे सौते किया था। यहाँ पे आपको मैं टिप बता रहा हूँ, पहले भी मैं कई दफ़ा बता चुकी हूँ, चिली सॉस सोया सॉस अपने एंड में डालना है। अगर आप पहले डाल देंगे उसका पका हुआ टेस्ट और खुशबू अजीब सी हो जाती है। चाहे आप कुछ भी चाइनीज़ बना रहे हो, chilli sauce soya sauce and में डालिएगा।
चाइनीज़ चीज़ें बनाते हुए कोई टाइम नहीं लगता, बस इसकी कटिंग में थोड़ा सा टाइम होता है। आप एक टाइम कटिंग कर लें और थोड़ी देर बाद जब आपने कुकिंग करनी हो तो आप कुकिंग करने बैठें तो ये बड़ी झटपट सा बन जाता है। अब इसके अंदर हम डालेंगे सॉस जो हमने रेडी की थी। इसमें ऑरिगेनो का टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आता है और अगर आपके पास हॉट सॉस है ना तो वो भी थोड़ी सी डाल लीजिएगा। और ये सॉस तो आपको कई जगह पे भी काम देगी। ये सॉस की आप रेसिपी अपने पल्लू से बांध लें। चाइनीज़ की खुशबू बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छी आ रही है और पूरे किचन में फैल गई है। तो ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब speghti डालिएगा तो देखें बिल्कुल भी नहीं जुड़ेगी आपकी भी, अगर आप इसको ऑयल लगा के रख लेंगे और इसको रूम टेम्परेचर पे पानी के अंदर से निकाल लेंगे, ठंडे पानी के अंदर से। थोड़ी देर ना नॉर्मल पानी के अंदर रख भी लें आप ना इसको, जिस तरह डिप कर लेते हैं तो बाद में निकाल लें जब आप कुक करते हैं ना। और यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम आती है थोड़ी सी इसको मिक्स करने में। ज़ाहिर बात है ये फुल लंबे लंबे से धागे या जो भी कह दें इसको, तो ये टूटने का भी ख़दशा होता है। फिर इसके अंदर ये जो मिक्स करने का टाइम होता है ना, ये थोड़ा सा ना होता है मुश्किल। तो ये अच्छे से तैयार हो गई थी और इसको दम दिया हल्का सा। और फिर देखें आप, मैंने एंड के एंड में जाके इसके अंदर चिली सॉस, सोया सॉस डाला है, यानी कि जो सॉस बनाई थी। और ये मेरे बेटे अर्शमान को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी, इसने बहुत शौक़ से खाई थी। और ये हमारे घर के सारे बच्चों को पसंद है, सभी शौक़ से ये खाते हैं। और मैं इसको ना जब गर्म करती थी ना, अक्सर इसके ऊपर थोड़ी सी चीज़ डाल देती होती हूँ, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त बन जाती है। चलें जी, अब आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगी है। अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करेंगे तो आपकी भी अच्छी बनेगी। तो अब दें इजाज़त, नेक्स्ट रेसिपी के साथ इंशाल्लाह हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफिज़।